नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सबका अपने यूट्यूब चैनल में। और आज हम जो पढ़ने चल रहे हैं वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट विथ adjustment पढ़ने चल रहे हैं। और जो adjustment हमारा होता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में वो बेसिकली इतने ही पॉइंट्स होते हैं मोटे तौर पे। और इन पॉइंट्स को हम पढ़ेंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि कैसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट adjustment के बाद जो है बनता है हमारा। और फाइनेंशियल स्टेटमेंट हमने पिछली क्लास में पढ़ लिया है और आज आगे शुरू करते हैं हम। तो सबसे पहली चीज़ जो है हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक है और क्लोजिंग स्टॉक के बारे में हमने पहले ही पढ़ लिया था कि Trial Balance के बाहर दिया होता है और इसको हमको क्रेडिट साइड में जो है ट्रेडिंग अकाउंट के लेके जाना रहता है। अब हम बाकी चीज़ें समझते हैं। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस क्या हैं। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस का मतलब ये हो गया कि खर्चे हो गए हैं और अभी उनकी पेमेंट नहीं हुई है। आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग वर्ड को अगर हम इसको अलग करके समझने की कोशिश करें तो एक हो गया आउट और एक हो गया स्टैंडिंग। सामान्य तौर पे अगर हम कहते हैं आउटस्टैंडिंग यानी बाहर कोई चीज़ खड़ा है, बाहर खड़ा है, इसका मतलब ये कह सकते हैं कि खर्चा सिर पे खड़ा है। अब ये इसका ऐसा हिसाब है आउटस्टैंडिंग का कि खर्चा हो चुका है। क्या है? खर्चा हो चुका है। हो चुका होने का मतलब अकर हो गया है, ठीक, लेकिन अभी पेमेंट नहीं हुई है। क्या है? पेमेंट नहीं हुई है। और ये जितने adjustment हैं आपके, जितने भी adjustment हैं, आपको अगर अकाउंटिंग के कॉन्सेप्ट याद हैं, क्या है, अकाउंटिंग के कॉन्सेप्ट याद हैं, तो ये adjustment आपको विद इन अ मिनट आ जाएगी। कैसे भैया, कौन से adjustment कैसे विद इन अ मिनट आ जाएगी? आप जरा तीन याद करो। एक आपने क्या पढ़ा था, एक्रूअल बेसिस, ठीक, एक्रूअल बेसिस। दूसरा हमने क्या पढ़ा था, अकाउंटिंग पीरियड, और हमने एक और क्या पढ़ा था, और मैंने जो है रेवेन्यू रिकग्निशन के साथ ही कंजर्वेटिज्म पढ़ाया था। अगर आपको इतना याद है तो आपकी ये दस के दस adjustment बड़े आराम से हो जाएंगे। एक्रूअल बेसिस क्या कहता है? एक्रूअल बेसिस कहता है कि हम जो चीज़ें हो चुकी हैं उनका हम रिकॉर्ड करेंगे, जो घटनाएं घट चुकी हैं और।
चाहे उधार हो या कैश हो, हम दोनों तरीके के ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करेंगे। दूसरी तरफ सबसे इंपॉर्टेंट तो यह है अकाउंटिंग पीरियड का कॉन्सेप्ट। अकाउंटिंग पीरियड कहता है कि जो हम अकाउंट्स बना रहे हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहे हैं, जिस टाइम पीरियड का बना रहे हैं, जैसे टाइम पीरियड क्या होता है, एक साल होता है जनरली, एक अप्रैल से इकतीस मार्च। तो अकाउंटिंग पीरियड का कॉन्सेप्ट कहता है कि जो हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट अपना बना रहे हैं, जो भी हम ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करेंगे सिर्फ उसी पीरियड के हम रिकॉर्ड करेंगे। अब एक चीज़ आप समझ जाओ कि अगर कोई एडवांस पेमेंट वगैरह हो जाती है, ठीक है, एडवांस चीज़ रिसीव हो गई, इसका मतलब एडवांस क्यों कही जा रही है, क्योंकि वो इस अकाउंटिंग पीरियड की नहीं है। अब सीधी सी बात है, अगर इस अकाउंटिंग पीरियड की नहीं है, अकाउंटिंग पीरियड का जो कॉन्सेप्ट कहता है कि सेम टाइम की हम चीज़ों को रिकॉर्ड करेंगे तो वो रिकॉर्ड नहीं होगा। दूसरा है रेवेन्यू रिकॉग्निशन का, तो हमने इसको बताया था कि रेवेन्यू रिकॉग्निशन में हम करते हैं कि जब कोई रेवेन्यू जनरेट हो जाती है, यानी जब हम उसको अर्न कर लेते हैं, अर्जित हो जाती है, तभी हम उसको रेवेन्यू मानते हैं, अन्यथा के केस में नहीं मानते हैं। इसी से जुड़ा हुआ कंजर्वेटिज्म का हमने कॉन्सेप्ट बनाया था कि लॉस के केस में ऐसा नहीं करते हैं। लॉस के केस में अगर हमको लगता है कि होने वाला है तो हम पहले से प्रोविज़न बना लेते हैं। अब ये एक बार हमने रिवीजन करा दी, अब आप और तेज़ी से इन चीज़ों को समझ पाओगे। जरा एक बार आप ये सारे अमाउंट्स देखो और मैच कराने की कोशिश करो कि ये कैसे होंगे। तो आप इसमें बड़े आराम से देख पा रहे हो कि जो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस का मतलब ये है कि खर्चे जो हैं वो हो चुके हैं और अभी उसकी जो है पेमेंट नहीं हुई है। तो सीधी सी बात है भाई, एक्रूअल बेसिस ये कहता है कि चाहे उधार हो और चाहे कैश हो, हम दोनों चीज़ों को क्या है रिकॉर्ड करेंगे। तो चाहे उधार हो या कैश हो, हम दोनों चीज़ों को जब रिकॉर्ड कर रहे हैं मेरे भैया, तो ये आउटस्टैंडिंग खर्चा जो है क्या है, अकर हो चुका है। अगर अकर हो चुका है तो हम इसको क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे। क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे। पेमेंट हुई है या नहीं हुई है हमको इससे मतलब नहीं है, सीधे से एक्रूअल बेसिस कॉन्सेप्ट यहाँ पे लग जाएगा। और ऐसे केस में क्या करेंगे, तो हो सकता है भाई साहब आप कुछ खर्चे पेमेंट कर दिए हो और कुछ नहीं किए हो, तो हमको इससे मतलब नहीं है पेमेंट हुई है या नहीं हुई है। इन टोटल एक अकाउंटिंग पीरियड का जितना खर्चा है वो टोटल का टोटल यहाँ पे चला जाएगा। कहाँ पे, ट्रेडिंग का होगा ट्रेडिंग, पीएल का होगा पीएल में। एक उदाहरण के तौर पे लेते हैं कि आपको सैलरी पेमेंट करनी थी, तो आपने सैलरी जो पेमेंट कर दी वो आपने कर दी पचास हजार, और आपने आउटस्टैंडिंग जो कर दी, यानी अभी आपने दी नहीं है लेकिन आपको देना है, कर्मचारी आपके यहाँ काम कर चुका है, यानी उसकी सैलरी जनरेट हो गई है जो कि आपके लिए खर्चा है, वो कितनी हो गई, पाँच हजार हो गई।
तो अब एक्रूअल कहता है कि चाहे कैश और चाहे उधार हो, हम दोनों चीज़ों को रिकॉर्ड करेंगे और ये चूंकि एक ही अकाउंटिंग पीरियड की है, ठीक, दैट इज हम कह सकते हैं कि ये एक अप्रैल से इकतीस मार्च का है, तो इस वजह से हम जो प्री पी एल अकाउंट बनाएंगे वहाँ पे जब सैलरी जाएगा वहाँ पे जाएगा टू सैलरी, तो टू सैलरी में हम क्या करेंगे, अंदर की तरफ पचास हजार और प्लस आउटस्टैंडिंग हम कर देंगे, ये शॉर्टकट है, आउटस्टैंडिंग कर देंगे पाँच हजार और इन टोटल पचपन हजार हम बाहर कॉलम में डाल देंगे। क्यों? क्योंकि जो हमारा सैलरी का कॉन्सेप्ट है पूरा का पूरा वो यही कहता है, आउटस्टैंडिंग अगर हो गई है तो भी, कि हम एक्रूअल बेसिस को फॉलो करके ये काम करेंगे। ठीक, इसको लोग अलग-अलग तरीके से अलग-अलग हिसाब से समझाते हैं, लेकिन हम एक ही चीज़ों को बार-बार यूटिलाइज करके अगर कोई काम करेंगे तो हमारा अभ्यास बढ़ जाएगा। जैसे हम क्यों एक्रूअल बेसिस को अलग पढ़ें और इसको अलग पढ़ें, हम एक्रूअल बेसिस वहाँ पढ़े हैं और उसका यहाँ पे इस्तेमाल कर लेते हैं तो हमारा यहाँ भी काम अच्छा हो जाएगा और उसका भी रिवीजन हो जाएगा। अब भाई साहब अगली चीज़ क्या है, प्रीपेड या अनएक्सपायर्ड। अब एक बात बताओ मेरे भाई, जब जो चीज़ अभी आप मान के चलो किसी चीज़ की पेमेंट पहले कर दिए, अभी आपने खर्चा किया नहीं है, यानी वो खर्चा प्रीपेड का मतलब क्या हुआ, एक छोटे से एग्जांपल से समझते हैं। मोबाइल आप प्रीपेड रिचार्ज कराते हो, तो जब मोबाइल आप प्रीपेड रिचार्ज कराते हो तो क्या आप इस्तेमाल कर चुके हो? नहीं भाई साहब, बल्कि आप पहले पेमेंट कर रहे हो कि हम भविष्य में इसका इस्तेमाल करेंगे। That means कि अभी जो एक्सपेंस है वो अकर नहीं हुआ है, एक्सपेंस के अकर होने के पहले ही आपने क्या कर दिया है, उसकी पेमेंट कर दी है। तो जब एक्सपेंस के अकर होने के पहले पेमेंट कर दी है तो यानी ये क्या हो गया, प्रीपेड। प्री यानी पहले और पेड यानी पेमेंट कर दी है। तो सीधी सी बात है भाई साहब कि जो अगर प्रीपेड एक्सपेंसेस हम एक महीने के हिसाब से नहीं, हम क्या लेंगे, फिर अगेन हमारा जो सारे चीजें होंगी वो किसके बेसिस पे होंगी, हम पकड़ेंगे अकाउंटिंग पीरियड को। अकाउंटिंग पीरियड का मतलब हो गया कि एक साल का टाइम जो होगा आपका, जो भी जैसे एक अप्रैल से अगले साल इकतीस मार्च का, ठीक, हम इसके बेसिस पे हम अपनी चीज़ों को देखेंगे और हम ये पाएंगे कि अगर एक अकाउंटिंग पीरियड के बाहर की चीज़ें हैं, अगर प्रीपेड एक्सपेंस है, जैसे कोई खर्चा होने वाला बाद में अकर होगा और पेमेंट पहले कर दियो, तो भाई साहब सीधी सी बात है कि वो इस अकाउंटिंग पीरियड का नहीं है। और जब इस अकाउंटिंग पीरियड का वो खर्चा नहीं है तो बड़े आसान सरल तरीके से उसको हम टोटल खर्चे में से क्या है माइनस कर देंगे। मान के चलिए कि हमने बताया कि जो हमारे पास हमको रेंट पे करना था, हमने जो साल भर में रेंट पे किया है, टोटल रेंट पेमेंट बता रहा है, साल भर में टोटल रेंट हमने जो पे किया है वो एक लाख है। फिर इसमें बता दिया कि भाई साहब इसमें तीन हजार रुपये ऐसा है जो कि प्रीपेड है। तो हमारा दिमाग तुरंत काम करेगा कि तीन हजार अगर प्रीपेड है तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो अगले अकाउंटिंग पीरियड का है। प्रीपेड का यही मतलब हो गया, डेट के हिसाब से दे सकता है। तो जब प्रीपेड हो जाएगा तो हम प्रीपेड को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। और क्यों करेंगे भाई साहब, क्योंकि वो इस अकाउंटिंग पीरियड का नहीं है। तो हमारे पास पता चलेगा कि सत्तानवे हजार इस साल का है और यही सत्तानवे हजार पीएल में जाएगा, एक लाख में से तीन हजार को माइनस कर देंगे। अब हम अगले ट्रांजैक्शन की तरफ चलते हैं। अगला ट्रांजैक्शन कह रहा है एक्रूड इनकम। एक्रूड इनकम का अर्थ ये हो जाएगा मेरे भाई कि आपने इनकम अर्ज कर, अर्न कर ली है, आपने क्या कर लिया है, अर्जित कर लिए हो आय को, लेकिन अभी आपको मिली नहीं है। ठीक, जैसे आपका हो सकता है कहीं ब्याज अर्न हो गया हो, यानी वो उस टाइम पीरियड पे ब्याज जो है जनरेट हो गया हो, लेकिन अभी तक आपके पास ना आया हो। तो ऐसे केस में क्या होगा, एक्रूड इनकम के केस में एक्रूड इनकम का मतलब हो गया हमारे पास कि हमने जो है अर्न कर लिया है पर मिला नहीं, यानी जनरेट हो गई पर पैसे के रूप में हम नहीं पाए हैं। अर्न कर लिया है पर मिली नहीं है। और जब मिली नहीं है आपको तो सीधी सी बात है, हम क्या कहते हैं, हमने कहा था कि रेवेन्यू रिकग्निशन का हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था और कॉन्सेप्ट में हमने क्या कहा था कि हम ये देखते हैं कि क्या रेवेन्यू जनरेट हुई है या नहीं, अर्थात क्या रेवेन्यू हमने अर्न कर ली है या नहीं। तो सीधे सरल शब्दों में हम यहाँ देख पा रहे हैं कि हाँ भैया रेवेन्यू जनरेट हो गई है, अर्न हो गई है, बस पेमेंट ही हमको नहीं मिली है। तो इसका मतलब अगर रेवेन्यू जनरेट हो गई है तो वो इसी अकाउंटिंग पीरियड की है, और जब इस अकाउंटिंग पीरियड की है तो हम सीधे से उसका जो है एंट्री कर देंगे। तो इस केस में क्या हो जाएगा, पीएल अकाउंट में या ट्रेडिंग में जहां पे भी जाना होगा ये एक्रूड इनकम जाएगी। ठीक, सबसे मेन चीज जो हमको ध्यान देनी है कि जो भी खर्चा है, जो भी एक्सपेंस है, क्या वो इस अकाउंटिंग पीरियड का है? अगर इस अकाउंटिंग पीरियड का है तो बेसिकली हो जाएगा। ठीक, अगर इस अकाउंटिंग पीरियड का नहीं है, अगले अकाउंटिंग पीरियड का है तो प्रीपेड हो गया। ठीक, कई बार हो सकता है कि आप पिछले अकाउंटिंग पीरियड में पैसा ना दिए हो, इस साल उसका पैसा दिए हो तो इस साल का नहीं है तो माइनस हो जाएगा। यानी आपको कुल मिला जुला के अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट अगर आप सिर्फ पकड़ के चल लोगे, सिर्फ एक सीधे कि हमको सिर्फ अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट फॉलो करना है, तो आप उसमें देख पाओगे कि जो चीज़ें इस अकाउंटिंग पीरियड की नहीं है, चाहे वो पिछले की हो और चाहे अगले की हो, दोनों केस में हम क्या है उसको माइनस कर देंगे, चाहे वो खर्चे हों और चाहे वो आय हो। यानी हम सिर्फ इस साल का हिसाब किताब कर रहे हैं तो इसी साल की चीज़ें हमारे पास होनी चाहिए। तो ये एक सीधा सरल कॉन्सेप्ट हो गया। दूसरा, रेवेन्यू रिकॉग्निशन वगैरह के कॉन्सेप्ट में आप सीधे इसको समझ सकते हो कि अगर रेवेन्यू जनरेट हो गई है, अर्जित हो गई है तो रिकॉर्ड हो गई। इसका एक उदाहरण क्या है कि क्या रेवेन्यू रिकॉग्निशन के हिसाब से हम कौन से ट्रांजैक्शंस को नहीं रिकॉर्ड करेंगे। तो जैसे कि मान के चलो हमको कहीं भविष्य में हमारा कोई जो है इंटरेस्ट मिलना था, तो हम कह रहे हैं कि भैया हमको जो है अगले महीने इंटरेस्ट रिसीव होगा, होगा, हुआ नहीं है। तो रेवेन्यू रिकॉग्निशन कॉन्सेप्ट यही कहता है कि जो चीजें हो गई हैं हम सिर्फ उन्हीं को रेवेन्यू के नेचर में, रेवेन्यू के केस में रिकॉर्ड करेंगे और जो चीजें होंगी उनको हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे। तो ये एक बेसिक कॉन्सेप्ट हमारे पास आ गया। इसके बाद हमारे पास अगला क्या है, इसके बाद अगला हमारे पास है एडवांस इनकम। एडवांस इनकम फिर से भाई एडवांस बात आ गई। अब जो मैंने आपको नियम बताया है, कानून बताया, एकदम सीधे जरा उससे मैच करा के एक बार देखो। एडवांस इनकम का मतलब क्या हो गया? एडवांस इनकम का मतलब सीधे सीधे हो गया कि इस अकाउंटिंग पीरियड की नहीं है। तो अब आप एक लोग एक बार अपने आप से सवाल पूछो, जब इस अकाउंटिंग पीरियड की चीजें नहीं है तो क्या रिकॉर्ड होंगी? जवाब है नहीं। तो क्या हो जाएंगी? माइनस हो जाएंगी। बैड डेप्ट्स है, डेप्ट्स है, तो बैड डेप्ट्स का मतलब हो गया कि बैड डेप्ट्स का मतलब हो गया कि पैसा आपका डूब गया। क्या है? पैसा डूब गया। अब ये लोग जो है पैसा नहीं देंगे। क्या है? पैसा नहीं देंगे। कुछ लोग जो डेटर होंगे जिनको आपको पैसा देना था, उसमें से कुछ ऐसे लोग जो निर्धारित हो गया, जो पता चल गया कि एकदम से पैसा नहीं देंगे, तो ये आपके लिए लॉस है और पीएल अकाउंट के डेबिट साइड में चला जाएगा। इसके बाद आता है भाई साहब provision, provision for doubtful डेप्ट। अब प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट क्या है? तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट आप बताओ, इसको हम शॉर्टकट में प्रोविजन पीवीडीडी कह सकते हैं, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट्स। तो देखो आप प्रोविजन बना रहे हो, ये क्या होगा? कंजर्वेटिज्म का कॉन्सेप्ट। अभी हमने बताया तीन चीजें, उसी से सारी चीजें मिलेंगी। कंजर्वेटिज्म का कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि ऐसे लॉस जो अभी हुए नहीं हैं लेकिन हो सकते हैं, उनके लिए हम पहले से ही क्या है कोई प्रोविजन बना लें। तो यहाँ पे डाउटफुल डेप्ट का मतलब क्या कह रहा है? डाउटफुल का मतलब होता है कि संदिग्ध है, और डेप्ट मतलब जो इनको आपको पैसा देना है। तो यानी ऐसे डेटर जिनका संदेह, जो अभी संदेह में है, पैसा दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते हैं, लेकिन ज्यादा चांसेस हैं कि नहीं देंगे। तो उन डेटर्स के लिए हम क्या है अलग से प्रोविजन बना लेते हैं अपने प्रॉफिट को कम करके कि अगर भविष्य में वो ना दें तो अचानक से हमको लॉस ना हो, बल्कि हम पहले से उतना हिस्सा जो है लॉस समझ के पहले से प्रॉफिट अपना कम कर लें। तो इसलिए प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट है, ये कैसे बनेंगे? तो इनका बनने का भैया एक परसेंटेज दिया होता है। सबसे पहले आप मान के चलो कि डेटर होते हैं, क्या होते हैं? कुल डेटर, जो कुल देनदार होते हैं। इसमें से तो आप पहले घटा दोगे कि आपके जो बैड डेप्ट्स हैं, यानी जो डूब चुके हैं। क्यों? क्योंकि इसके बाद आपको पता चल जाएगा कि अब आपके पास नेट डेटर कितने हैं। नेट डेटर मतलब कुल देनदारी अभी आपको कितनी रिसीव होनी है। तो जब आपको पता चल जाएगा कि नेट डेटर कितने हैं, तो अब आप क्या करोगे, अब आप प्रोविजन बनाओगे। तो प्रोविजन कैसे बनेगा, इसी नेट डेटर का जो भी परसेंटेज दिया होगा वो परसेंटेज निकल जाएगा, और आप उसके बाद जो है उसको जो भी प्रोविजन आएगा Profit and Loss Account के डेबिट साइड में चला जाएगा। क्यों? क्योंकि ये भी एक प्रकार का आपका लॉस है।
अब अगला है provision for discount on debtor. तो कई बार भाई साहब हम क्या करते हैं कि जो डेटर्स होते हैं हमारे, उनको हम पेमेंट कर देते हैं, नहीं पेमेंट वो हमको कर दें, इसलिए हम क्या करते हैं, इसलिए हम ये कहते हैं कि भाई साहब हम आपको कुछ छूट दे दे रहे हैं और आप एक काम करो कि हमको पैसे दे दो। मान के चलो कि किसी को दस हज़ार रुपये आपको देने थे, कोई डेटर था दस हज़ार का, आपने उससे कहा भाई साहब आप दस हज़ार की जगह एक काम करो कि आप हमको साढ़े नौ हज़ार ही दे दो, लेकिन दे दो। तो ऐसे केस में कहेगा ठीक है पाँच सौ का डिस्काउंट मिल रहा है और हम दे देते हैं। तो इस केस में क्या है कि हम जो ये बैड डेप्ट हटाने के बाद नेट डेटर और उसके बाद प्रोविजन माइनस करने के बाद पीवीडीडी जो अमाउंट आएगा उस अमाउंट पे हम क्या करेंगे, डिस्काउंट ऑन डेटर बनाएंगे। और ये डिस्काउंट ऑन डेटर जो होगा हमारा, ये भी क्या है, एक प्रकार का लॉस है, तो ये भी पीएल के डेबिट साइड में जाएगा। यानी हमने पढ़ लिया, देखो डेटर को हमको कभी भी पीएल में नहीं डालना है क्योंकि ये क्या है, ये एसेट्स है, ये जो है पीएल अकाउंट में नहीं जाएगी। हमारे जो लॉसेज और खर्चे हैं सिर्फ वही जाएंगे। तो क्या क्या चीजें जाएंगी, बैड डेप्ट्स जाएगा, प्रोविजन फॉर डाउटफुल जाएगा, और क्या है तीसरा हमारा, provision for discount on debtor. ठीक, तो इतनी चीजें हमारी जो है ये रिलेटेड जाएंगी। सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है, इसको बड़े ध्यान से याद कर लो कि ये सिर्फ तीन चीजें हैं जो वहां पे जाएंगी। और आ, लास्ट के दो पॉइंट है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को पहले हम ले लेते हैं। तो देखो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ये है कि सिंपली जो मालिक की कैपिटल है उस पे व्यवसाय जो है ब्याज देता है, और जो ब्याज जिस हिसाब से कहा गया होगा उस हिसाब से दे दिया जाएगा, तो इसमें कोई कैलकुलेशन नहीं है। ये बेसिकली आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल व्यवसाय के लिए क्या है, खर्चा है। तो खर्चा है तो कहाँ चला जाएगा, खर्चा है तो ये पीएल अकाउंट के डेबिट साइड में चला जाएगा। हम लेके आते हैं मैनेजर्स कमीशन, और जब मैनेजर्स कमीशन को हम लेते हैं तो हमारे पास दो चीज़ें आती हैं। एक आती है सीधे उसमें दिया होगा, कुछ नहीं दिया होगा तो भी हम बिफोर मानेंगे, और अगर लिखा होगा बिफोर तो भी हम बिफोर मानेंगे। तो दो केसेस होते हैं मैनेजर कमीशन में, before charging such commission, after charging such commission. अब देखो बड़े सिंपल सरल शब्दों में बताएं। देखो आप एक मैनेजर रख लेते हो व्यवसाय में जो सारे खर्चों को क्या है और रिकॉर्ड करता है। ठीक, सारे खर्चों को जब रिकॉर्ड करता है तो पीएल अकाउंट में डालता है। हम उसको ये बोलते हैं भाई साहब हम आपको सैलरी पे नहीं कमीशन पे रख रहे हैं। कहेगा अच्छा, कहेगा कौन से कमीशन? तो आप कहोगे साहब जो हमारे यहाँ नेट प्रॉफिट होगा, जो भी आय हम निकालेंगे नेट प्रॉफिट आएगी, उसका दस परसेंट आप रख लेना, बीस परसेंट, जो भी परसेंट निर्धारित हो इतना परसेंटेज आप ले लेना। वो कहेगा ठीक है, पर एक पेंच फंस गया। आप मान के चलो कि पीएल अकाउंट बनाए और सारा खर्चा आपने जो है निकाल लिया और नेट प्रॉफिट आ गया। उसके बाद उस नेट प्रॉफिट पे आपने मैनेजर को कमीशन दे दिया, क्योंकि नेट प्रॉफिट बिना निकाले पता ही नहीं चलेगा।
लेकिन जब आप ऐसा करोगे तो पूरा नेट प्रॉफिट हमने निकाला और नेट प्रॉफिट के बाद जो है हमने मैनेजर का कमीशन दे दिया। यानी क्या हुआ, पहले स्टेप में हमने किया नेट प्रॉफिट, ठीक, और नेट प्रॉफिट पे जो भी होगा हमारा उसमें मान के चलो रेट अपॉन हंड्रेड करके जो है कमीशन हमारा निकल जाएगा, ठीक। अब एक चीज बुद्धिमान लोग बताओ, ये मैनेजर है, मैनेजर का जो कमीशन है आप पेमेंट कर रहे हो, ये भी तो व्यवसाय के लिए खर्चा है, और अगर ये व्यवसाय के लिए खर्चा है तब आप एक बात बताओ कि अगर ये व्यवसाय के लिए खर्चा है क्या ये पीएल अकाउंट में नहीं जाना चाहिए? जाना चाहिए। और जब जाएगा ये पीएल अकाउंट में भाई साहब, तो एक बात ये बताओ, पीएल अकाउंट में इसका जो है माइनस भी हो तो होना चाहिए खर्चे में। तो बिफोर के केस में जो मैनेजर का कमीशन है वो कहीं पीएल अकाउंट में क्या है खर्चों के हिसाब से माइनस नहीं हो पाते हैं। नेट प्रॉफिट हम पहले निकाल लेते हैं और बाद में कमीशन लगाते हैं। पर जो बुद्धिमान लोग होते हैं वो कहते हैं भैया तुम्हारा कमीशन भी व्यवसाय के लिए खर्चा है, तो अब इसको आप कैसे इंक्लूड करोगे? तो ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है, बड़े सिंपल सरल शब्दों में कि नेट प्रॉफिट हम पहले की तरह ही निकालेंगे और नेट प्रॉफिट पे क्या कर देंगे, नेट प्रॉफिट पे रेट अपॉन हंड्रेड, ये यहाँ तक ठीक है, यही कॉमन है, और प्लस रेट कर देंगे। तो जब हंड्रेड को हम रेट जोड़ देंगे तो इसका मतलब इम्पैक्ट जो टोटल पड़ेगा वो इम्पैक्ट यही पड़ेगा कि आपका खर्चा जो है इसमें, इस नेट प्रॉफिट में क्या है एडजस्ट हो जाएगा जो मैनेजर का कमीशन है। तो यही इतनी सारी चीज़ें हैं और ये मैनेजर कमीशन भी पीएल में जाता है। और अब हम सीधे चलते हैं आगे क्वेश्चंस की तरफ, तो देख लेते हैं कि क्या क्वेश्चंस हैं, कैसे लगाने हैं, और फिर क्वेश्चंस को हम शुरू करते हैं। ठीक, ये हमारे पास जो क्वेश्चन है वो दिया हुआ है और ये क्वेश्चन हम सीधे सीधे देख पा रहे हैं सारा। आप इसको एक मिनट रोक के भी देख सकते हैं। क्वेश्चन हमारे पास जो है डेबिट बैलेंसेस दिए हुए हैं और क्रेडिट बैलेंसेस दिए हुए हैं, ठीक उसी तरीके से जैसे हमने Trial Balance में देखा था, तो Trial Balance के हिसाब से ही डेबिट बैलेंस क्रेडिट बैलेंस जो होते हैं ठीक उसी तरीके से दिया हुआ है। और नीचे हमारे पास क्या है, कुछ adjustment दिए हैं, जैसे क्लोजिंग स्टॉक सत्तर हज़ार का, create a reserve for bad and doubtful debts, और उसके बाद इंश्योरेंस प्रीपेड है, रेंट आउटस्टैंडिंग है और interest on loan is due हमारा दिखा रहा है। तो इतनी कोई चीज़ें हमारे पास पड़ी हुई हैं। अब सीधे जो है हम इसका जो है क्वेश्चन करना, इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो हमने फॉर्मेट बना लिया है और फिर सीधे अब क्वेश्चन को करना शुरू करते हैं। Trading and profit loss account, ये हमारा फर्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, क्योंकि ये क्लास इलेवेंथ की बैच नहीं है कि आपको कई सारे Numerical जो है कराए जाएं। एक, एक ही क्वेश्चन में इतनी मेहनत कर ली जाती है कि सारे पॉइंट सारी चीज़ें लगभग कवर हो जाएं और आप लोग को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत ना हो। अब देखिए सबसे पहला पॉइंट हमारे पास जो डेबिट बैलेंस का है। क्वेश्चन आपके पास हो गया होगा पहले ही, आप उसको कहीं नोट कर लो। तो हमारे पास नहीं तो मैं बोलते चल रहा हूँ, आपको खुद ही पता चल जाएगा। देखो सबसे पहला अमाउंट है ड्राइंग्स। तो ड्राइंग्स को आपको पता है कि ड्राइंग्स जो है कोई हमारा खर्चा नहीं है, इसलिए जो है ये पीएल अकाउंट में नहीं जाएगी। Cash at bank again assets है, बिल्स रिसीवेबल असेट्स है, लोन ऑन बिल्डिंग ये लाइबिलिटी है, फर्नीचर आपका जो है असेट्स है, डिस्काउंट अलाउड, डिस्काउंट अलाउड आपके लिए क्या है, आपने डिस्काउंट अलाउ किया है, खर्चा है तो ये पीएल अकाउंट में जाएगा और शुरुआत में पहले ट्रेडिंग बनेंगे। बैंक चार्जेस खर्चा है पीएल में जाएगा, सैलरीज खर्चा है पीएल में जाएगा। हमको अब क्या मिला, परचेजेस और ओपनिंग स्टॉक दो चीज दिया हुआ है, तो हम शुरुआत कहाँ से करेंगे, ओपनिंग स्टॉक से शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले क्या हो जाएगा, टू ओपनिंग स्टॉक, क्या हो जाएगा भाई साहब, टू ओपनिंग स्टॉक। अब इसका जो है क्या वैल्यू रखेंगे हम, तो ओपनिंग स्टॉक हमारे पास साठ हज़ार दो सौ बीस दिया हुआ है, साठ हज़ार दो सौ बीस हमारे पास। उसके बाद क्या दिया हुआ है, टू परचेजेस दिया हुआ है, क्या, टू परचेजेस। लेकिन परचेजेस की वैल्यू डालने से पहले हम एक बार देख लें क्या कहीं परचेज रिटर्न तो नहीं दिया हुआ है। तो क्रेडिट साइड हम आ रहे हैं और हमको दिख रहा है कि परचेज रिटर्न भाई साहब दिए हुए हैं, तो हम परचेजेस की वैल्यू को अभी अंदर डालते हैं, एक लाख निन्यानवे हज़ार अस्सी, कितना है, एक लाख निन्यानवे हज़ार अस्सी। कुछ ज़्यादा ही रियलिस्टिक जो है बना दिए हैं ऐसी वैल्यू, अरे कुछ ईजी दिए होते। अब इस परचेज में से क्या है, हम परचेज रिटर्न माइनस कर देंगे, क्या कर देंगे, परचेज रिटर्न माइनस कर देंगे। अब परचेज रिटर्न की वैल्यू कितनी है, तो परचेज रिटर्न की वैल्यू जो हमारे पास दी है एक हज़ार चार सौ पचास है, कितनी, एक हज़ार चार सौ पचास। अब माइनस करेंगे तो जीरो में से जीरो गए, आठ में से पाँच गए तीन, दस में से चार गए छः, और नौ में से आठ, आठ में से एक गए सात, और एक सत्तानवे, एक सत्तानवे छः सौ तीस हमारे पास जो है वैल्यू बनी है। कितनी आई है, एक सत्तानवे छः सौ तीस। अब हमारे पास अगला आइटम क्या है, हमारे पास परचेजेज स्टॉक हो गए। उसके बाद देखिए सेल्स रिटर्न है, सेल्स रिटर्न है तो सेल्स होगा, तो क्रेडिट साइड में हम जा रहे हैं, हमारे पास क्या दी हुई है, क्रेडिट साइड में हमारे पास सेल्स का अमाउंट दिया हुआ है, तो सेल्स का अमाउंट क्या हो जाएगा, बाई सेल्स, बाई सेल्स, और ये भी अंदर ही जाएगा, तो बाई सेल्स में हमारा कितना, दो इक्यासी पाँच सौ, दो लाख इक्यासी हज़ार पाँच सौ। अब हम इसमें से क्या है, रिटर्न माइनस कर देंगे, माइनस रिटर्न, और कौन सा रिटर्न है, सेल्स है, तो सेल्स रिटर्न नहीं लिखा है, आप समझ जाओ, रिटर्न है तो सेल्स रिटर्न कितना, अट्ठारह सौ सत्तर का है, तो अमाउंट कितना जाएगा, दस में से सात गए तीन, और उसके बाद चौदह में से आठ गए छः, जीरो, दस में से गए नौ, एक दे दिया सात, two lakh seventy nine nine thousand six six hundred thirty. ठीक है, एनसीईआरटी वाली चाह रहे हैं कि पूरी जो है मैथ की भी प्रैक्टिस आज हो जाए। इसके बाद हम देख पा रहे हैं कि हमारे पास कैरेज का है, तो कैरेज अगर दिया हुआ है तो कैरेज सीधी सी बात है भाई साहब, अगर इनवर्ड या आउटवर्ड नहीं दिया तो हम इसको इनवर्ड मानेंगे, और कैरेज हमारा क्या हो जाएगा, डायरेक्ट एक्सपेंसेस की वजह से ट्रेडिंग में चला जाएगा। तो क्या है, टू कैरेज, और टू कैरेज हमारा कितना है, पाँच हज़ार एक सौ सत्तर, पाँच हज़ार एक सौ सत्तर। अब हमारे पास क्या है, रेंट एंड टैक्सेस, तो रेंट आपको पता है कि इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, पीएल में जाएगा। जनरल एक्सपेंसेस भी आपके सामान्य खर्चे भी आपके क्या हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं, और ये कहाँ चले जाएंगे, पीएल में। फिर प्लांट एंड मशीनरी है, असेट्स है, कोई मतलब नहीं। बुक डेप्ट्स हमारे हैं, यानी डेटर की वैल्यू है, असेट्स है। बैड डेप्ट्स खर्चा है, लॉ, ये, ये जाए, लॉस है, ये जाएगा आपका पीएल में। इंश्योरेंस अगेन खर्चा है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, पीएल में जाएगा। क्रेडिट साइड चेक कर लेते हैं, कैपिटल दी हुई है, discount receive, purchase return, sales और ये सारी चीज़ें, कोई भी और अमाउंट जाने का हमारे पास यहाँ पे नहीं है। अब हमको जो है यहाँ पे टोटलिंग करनी है और टोटलिंग हम करेंगे तो देख पाएंगे कि एक और चीज़ बची हुई है। नीचे हम जरा एडजस्टमेंट्स को पढ़ लेते हैं, क्योंकि ये adjustment वाली एंट्री शुरू हो चुकी है। तो adjustment में देखिए क्लोजिंग स्टॉक दिया, तो क्लोजिंग स्टॉक भाई साहब हमारा जो है वो यहाँ पे जाता है ट्रेडिंग अकाउंट में। तो by closing stock, by closing stock, by closing stock में हमने जब किया तो ये कितना गया, सत्तर हजार रुपये यहाँ पे दिया हुआ है बाई क्लोजिंग स्टॉक। क्या और कोई चीज़ दी हुई है, तो रिजर्व दिया है, इंश्योरेंस दिया है, rent outstanding, interest on loan, ये सारी चीज़ें इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस नहीं आएंगे। अब हमको टोटल करना है तो हम एक सीधे से देख पा रहे हैं कि एक सत्तानवे साठ और ये सब कुछ जोड़ेंगे तो भी जो है हमारा क्रेडिट साइड ज़्यादा है। तो हम पहले टोटल कर लेते हैं क्रेडिट साइड का। तो क्रेडिट साइड का जब हम टोटल करेंगे तो देखेंगे कि कितना है। तो क्रेडिट साइड का जब हम टोटल करेंगे तो हम जोड़ने पे पा रहे हैं सेवेंटी नाइन, यानी अस्सी हो जाएगा, बीस और पचास और उससे एक कम तीन उनचास छः तीस। तो हमारे पास जो टोटलिंग हो रहा है तीन लाख उनचास हज़ार और छः सौ तीस का हो रहा है। ठीक, तो वही इधर इधर भी आ जाएगा तीन उनचास छः सौ तीस। अब आपका डेबिट साइड में कम पड़ रहा है, इसका मतलब आय ज़्यादा हुई है और खर्चे कम हुए हैं, तो इसका मतलब हम क्या होंगे यहाँ पे प्रॉफिट में होंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, to gross profit क्या हो जाएगा, कैरीड डाउन। अब खर्चे इसमें से हम माइनस कर दें, खर्चे अब हम जोड़ना शुरू करें तो 630 में 170 जोड़ो तो कितना हो जाएगा ये 701 800, 800 ये हो गए और सत्तानवे और 5 तो दो लाख दो हज़ार आठ सौ, दो लाख दो हज़ार आठ सौ में हम साठ दो सौ बीस जोड़ दें, दो लाख दो हज़ार आठ सौ में हम साठ दो सौ बीस जोड़ दें तो दो तिरसठ बीस आ रहा है। अब इसमें से हम क्या है, इसको जो है टोटल यानी तीन उनचास छः सौ तीस में से घटा के देखते हैं तो इधर दस छः छः चौदह में छः आठ, छियासी हज़ार छः सौ दस रुपये हमारा प्रॉफिट आया। कितना, छियासी हज़ार छः सौ दस रुपये प्रॉफिट। कैलकुलेशन की बात है, कैलकुलेशन आप अपने हिसाब से भी देख सकते हो। और अब हम क्या बनाएंगे, पीएल अकाउंट बनाएंगे। और ध्यान देना है कि हर एक चीज़ का हम मिलाते हुए चलेंगे पीएल अकाउंट की क्या जो है उसका नीचे adjustment में कुछ दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ है।